इस लेक्चर में UNCCD की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15 के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली हुई है और हमारे जो union minister for environment, forest and climate change है, इन्होंने इसका संबोधन किया, एड्रेस किया, यानी कि भाषण दिया यहाँ पे फिफ्टींथ सेशन में। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का मतलब है मीटिंग। इसकी मीटिंग होती है, जैसे UNFCCC के बारे में हमने कई बार डिस्कस किया है, इसकी भी जो मीटिंग होती है उसको भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी COP बोलते हैं। इसकी भी मीटिंग को भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी बोलते हैं। तो इसकी मीटिंग फिफ्टींथ मीटिंग हुई है। फोर्टीन्थ मीटिंग हुई थी इसकी 2019 में इंडिया में न्यू दिल्ली में। उसके बाद अब ये फिफ्टींथ हुई है। कहाँ पे हुई है पहला तो ये याद रखना आपको, ये वेस्टर्न अफ्रीका में एक कंट्री है कोटे डी आइवोर। इसका प्रोनाउंसिएशन कुछ और भी हो सकता है। ये कंट्री कहाँ पे, बस ये जान लो आप। ये वाली जो कंट्री है ये येलो कलर की ये है, ये देखो कोटे डी आइवोर, ये वाली कंट्री येलो कलर की वेस्टर्न अफ्रीका में। यहाँ पे मीटिंग अरेंज कराई गई है UNCCD की, जो ये United Nation Convention to Combat Desertification UNCCD है। ये क्या है, देखो 1992 में एक अर्थ समिट हुआ था, अर्थ समिट एक मीटिंग हुई थी, उसका नाम दे दिया अर्थ समिट। कहाँ पे हुआ था एक तो ये याद होना है आपको, रियो डी जेनेरियो में हुआ था। और रियो डी जेनेरियो कहाँ पे है, ये है ब्राजील में। ब्राजील कहाँ पे है ये आपको पता होना चाहिए, साउथ अमेरिका में ये है ब्राजील। यहाँ पे एक शहर है रियो डी जेनेरियो, यहाँ पे मीटिंग हुई थी इन्वायरमेंटल कंसर्न के लिए, यानी कि इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूनाइटेड नेशन की मीटिंग हुई थी ये। तो यहाँ पे बहुत सारी कंट्री आई थी और पार्टिसिपेट किया था। इससे बहुत सारे डॉक्यूमेंट निकले थे, जैसे UNFCCC से निकला है UNFCCC, और आपका एजेंडा 21 भी यहीं से निकला है, और आपका UNCCD जिसके बारे में इस लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं ये भी इसी से निकला है। तो जो UNCCD है ये डिजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए, कॉम्बैट करने के लिए अडॉप्ट किया था। ये फोर्स में तो आया था 1994 में, लेकिन डॉक्यूमेंट इसी से निकल के आया था और ये बाइंडिंग डॉक्यूमेंट है, यानी कि डॉक्यूमेंट बोल सकते हो, एग्रीमेंट समझौता या ऑर्गेनाइजेशन बोल सकते हो UNCCD को। तो ये बाइंडिंग है, यानी कि जो भी रूल्स रेगुलेशन बनाती है वो बाइंडिंग होते हैं, जो भी कंट्री इसके मेंबर है मानना पड़ता है, इसके रूल्स रेगुलेशन बाइंडिंग है, लीगली बाइंडिंग है। और ये अकलेती, इकलौती, सोल बोलते हैं इंग्लिश में, सोल यानी कि इकलौती ही लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, संधि ऑर्गेनाइजेशन है 1994 में जो लागू हो गई थी, जो डिजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए पूरे वर्ल्ड वाइड काम करती है। और डिजर्टिफिकेशन क्या है? डिजर्टिफिकेशन का मतलब होता है जैसे ये लैंड है यहाँ से डिग्रेड हो गई, सॉइल इरोजन हो गया, अब यहाँ पे कुछ उग नहीं सकता, तो रेगिस्तान टाइप बन गया, तो वो है डिजर्टिफिकेशन। तो इसके हाईलाइट पढ़ते हैं क्या क्या इसमें डिस्कस किया गया COP 15 में। इसमें यह डिस्कस किया गया कि डिजर्टिफिकेशन, लैंड डिग्रेडेशन और ड्रॉट यानी कि सूखा, इनसे कैसे लड़ा जाए, कैसे फाइट किया जाए। और इसमें जो ग्लोबल लैंड आउटलुक एक रिपोर्ट है, इसके सेकंड एडिशन की जो फाइंडिंग है ये डिस्कस की गई कि land degradation, climate change, biodiversity loss, जो ये इंटीग्रेटेड या इंटरकनेक्टेड चैलेंजेज हैं, इनसे कैसे निपटा जाए।
ग्लोबल लैंड आउटलुक जो रिपोर्ट है ये ये एक पब्लिश की थी रिपोर्ट यूएनसीसीडी ने ही, United Nation United Nation Convention to Combat Desertification जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, इसकी फ्लैगशिप पब्लिकेशन है। फ्लैगशिप का मतलब होता है मुख्यतः मेजर, तो फ्लैगशिप पब्लिकेशन है इसी की। लैंड सिस्टम्स के जो भी चैलेंजेज हैं उससे लड़ने के लिए बेस्ट प्रैक्टिसेस या ट्रांसफॉर्मेटिव पॉलिसीज प्रैक्टिसेस कैसे अपनाई जाएँ जो कॉस्ट इफेक्टिव हो, यानी कि कम कीमत में सस्टेनेबल लैंड कैसे रखी जाए, वाटर को कैसे मैनेजमेंट किया जाए, इसके रिगार्डिंग ये रिपोर्ट है ग्लोबल लैंड आउटलुक की। तो टॉप एजेंडा क्या रहा है इसका? ड्रॉट यानी कि सूखा, लैंड रिस्टोरेशन, जो लैंड डिग्रेड हो गई है उसको दोबारा से कैसे रिकवर करें, उसकी फर्टिलिटी को, सॉइल की फर्टिलिटी को कैसे दोबारा से रिस्टोर करें ताकि वहाँ पे पेड़ पौधे उगाए जा सकें या एग्रीकल्चर की जा सके, या रिलेटेड इनेबलर से रिलेटेड जैसे लैंड राइट हैं, अधिकार हैं भाई साहब भूमि के, जेंडर इक्वलिटी है, यूथ एम्पावरमेंट है, इनके बारे में भी इसमें डिस्कस किया गया UNCCD की मीटिंग में। इसकी थीम क्या थी इस, इस मीटिंग की theme? Land life legacy from scarcity to prosperity. Scarcity का मतलब होता है डर्थ, कमी, शॉर्टेज, और प्रॉस्पेरिटी मतलब समृद्धि, आगे विकास तक, यानी कि कमी से आगे समृद्धि तक जाना, इसकी थीम रही है। तो डिजर्टिफिकेशन क्या होता है पहले से इसको डिस्कस करते हैं। उसके लिए डिजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए, कॉम्बैट करने के लिए वर्ल्ड वाइड क्या स्टेप लिए और फिर इंडिया ने कौन कौन से स्टेप लिए वो भी डिस्कस करेंगे। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगभग हर साल मेंस में पूछा जाता है भाई साहब, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है, कौन कौन से प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं फैक्चुअल डेटा, वो फैक्चुअल डेटा जहाँ पे भी है वो पूछा जा सकता है। पहले ऊपर भी डिस्कस किया है हमने और नीचे डिस्कस करेंगे और कौन सा डेटा है फैक्चुअल डेटा। तो डिजर्टिफिकेशन होता है लैंड डिग्रेडेशन, यानी कि biological economic productivity dry land की लॉस हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, उसी को बोलते हैं लैंड डिग्रेडेशन। यानी कि जो भूमि है, सॉइल है, मिट्टी है, ऐसी हो गई है, अब इस पर कुछ उग नहीं सकता। इसके जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी करते हैं, इसमें जो पोषक तत्व थे, न्यूट्रिएंट्स थे, सारे बह गए हैं इस मिट्टी से, अब कुछ भी नहीं है इसमें। लैंड डिग्रेडेशन एरिड एरियाज में ज़्यादा होता है, यानी कि सूखे एरियाज में, या सेमी एरिड या ड्राई सब ह्यूमिड एरियाज में ज़्यादा होता है। ये किसकी वजह से होता है? दो वजह हैं, ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से भी होता है। ह्यूमन एक्टिविटी में जैसे आता है डिफॉरेस्टेशन कर दिया, पेड़ पौधे भाई साहब लोग बाग काट रहे हैं, पेड़ पौधे काटने से क्या होता है, जो भूमि है वो देखो सॉफ्ट हो जाती है। जैसे यहाँ पे पेड़ है, पेड़ की जड़ें होती हैं तो भूमि को पकड़ के रखती हैं, टाइट रहती है भूमि। अगर बारिश तेज भी आए तो भूमि जो ऊपर सॉइल होती है, मिट्टी, वो बहती नहीं है, रन ऑफ नहीं होता उसका। रन ऑफ मतलब बहना, रेनफॉल के साथ, बारिश के साथ बहती नहीं है वो। तो ह्यूमन एक्टिविटी भी है इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब रिस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है उसमें ह्यूमन एक्टिविटी भी है लैंड डिग्रेडेशन के लिए, और क्लाइमेटिक वेरिएशन यानी कि नेचुरल एक्टिविटी भी है। जैसे नेचुरल एक्टिविटी में क्या हो सकता है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, लेकिन क्लाइमेट चेंज का भी इनडायरेक्ट इफेक्ट क्या है, ह्यूमन एक्टिविटी है, तो इसके क्लाइमेट वेरिएशन भी कारण है। तो कौन कौन से कारण है, कॉज पढ़ते हैं पहले डिजर्टिफिकेशन के कारण क्या क्या है। पहला तो है सॉइल कवर का लॉस होना। जो मिट्टी की ऊपर वाली कवर यानी कि सॉइल की ऊपर वाली प्रोफाइल है, ये रेनफॉल की वजह से, बारिश की वजह से रन ऑफ होता है, सरफेस रन ऑफ, यानी कि ये मिट्टी बारिश की वजह से बहती चली जाती है बारिश में पानी के साथ साथ, इसे बोलते हैं सरफेस, सरफेस रन ऑफ। तो सरफेस रन ऑफ की वजह से सॉइल का जो कवर है वो लॉस हो जाता है, इसकी वजह से डिजर्टिफिकेशन हो जाता है। और कटिंग फॉरेस्ट यानी कि फॉरेस्ट को काटने की वजह से भी सॉइल, सॉइल में अफेक्ट पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से डिग्रेडेशन हो जाता है। इसकी वजह से अर्बनाइजेशन भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, पेड़ों को काट देते हैं भाई साहब, फिर वहाँ पे शहर डेवलप हो जाता है, तो अर्बनाइजेशन भी एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से रिसोर्सेज की डिमांड बढ़ती जा रही है और पेड़ों को काटा जा रहा है। नेक्स्ट कारण है वेजिटेशन डिग्रेडेशन। वेजिटेशन मतलब जो फॉरेस्ट है, पेड़ पौधे हैं, वहाँ पे जितनी डेंसिटी है, स्ट्रक्चर है, स्पीसीज कंपोजिशन है, तो इसकी प्रोडक्टिविटी वेजिटेशन कवर की कम होती जा रही है, परमानेंटली या टेम्परली रिड्यूस होती जा रही है। नेक्स्ट है वाटर इरोजन। बेडलैंड टोपोग्राफी में ये इनिशियल स्टेज है डिजर्टिफिकेशन की, बेडलैंड टोपोग्राफी। बेडलैंड टोपोग्राफी का मतलब है यहाँ से जैसे वाटर का इरोजन हुआ और उसकी वजह से यहाँ पे जो भूमि है ये उबड़ खाबड़ हो गई, यहाँ से मान लो कुछ गली सी, गली टाइप बन गई, ये भूमि थी, यहाँ पे पानी निकलेगा तो एक गली टाइप बन जाएगी और डिफरेंट डिफरेंट गली बन जाएंगी यहाँ पे, तो इसी को बोलेंगे बेडलैंड टोपोग्राफी। तो ये जो ड्राई टेरेन होते हैं उस पर ये बेडलैंड बनता है अधिकतर, और इसको ड्राई टेरेन का भी टाइप बोलते हैं बेडलैंड को। ये अधिकतर जो सॉफ्ट सेडिमेंट्री रॉक होती हैं, सॉफ्ट रॉक होती हैं जो, देखो जो हार्ड चट्टानें होंगी जहाँ पे रॉक सिस्टम हार्ड होगा, कठिन होगा, उसको तो पानी नहीं रोज कर सकता ना, यानी कि उसका अपरदन नहीं हो सकता। लेकिन जो सॉफ्टर सेडिमेंट्री रॉक है उन पे ये बेडलैंड टोपोग्राफी अधिकतर मिलती है, और क्ले रिच सॉइल पे भी मिलती है। ये इरोड हो जाती है, इरोड का मतलब है कि ये मिट्टी यहाँ से बह के दूसरी तरफ चली जाएगी, इरोड हो जाएगी। विंड इरोजन की वजह से भी हो जाता है। विंड की वजह से देखो जो सैंड है, रेतीली मिट्टी है, ज़्यादा तेज़ हवा आएगी तो मिट्टी की ऊपर वाली परत को उड़ा के ले जाएगी, चली जाएगी। सॉइल की फर्टिलिटी इसकी वजह से रिड्यूस हो जाती है, जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन हो जाता है। ये जो विंड इरोजन होता है ये लगभग 5.46% जिडर जो इंडिया में डिजर्टिफिकेशन होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्लाइमेट चेंज एक कारण है। क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या होता है, पैटर्न में ही चेंज हो जाता है। जैसे रेनफॉल का पैटर्न है, रेनफॉल पहले कम होती थी, कहीं पे ज़्यादा हो रही है, कहीं पे ज़्यादा होती थी, कम हो रही है। टेम्पोरल पैटर्न यानी कि सीजन का पैटर्न चेंज हो जाता है, टेम्परेचर का पैटर्न, विंड का पैटर्न, सोलर रेडिएशन का पैटर्न, सबका पैटर्न चेंज हो जाता है क्लाइमेट चेंज की वजह से।
अब कौन कौन से इफर्ट प्रयास किए जा रहे हैं डिजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए ग्लोबल लेवल पे और हमारे इंडिया के लेवल पे। पहले ग्लोबल लेवल पे क्या क्या प्रयास किए गए, एफर्ट किए गए, ये जानते हैं। ग्लोबल लेवल पे UNCCD, United Nation Convention to Combat Desertification, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, 1994 में ये फोर्स में आई थी, एस्टेब्लिश की थी, और ये sole legally binding international agreement है जो डिजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए काम करता है। यानी कि इकलौती, इकलौती लीगली बाइंडिंग यानी बाध्यकारी इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, एग्रीमेंट है, ये ऑर्गेनाइजेशन है। इसी ने ही 2019 में फोर्टीन्थ जो इसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी मीटिंग हुई थी UNCCD की, उसमें एक घोषणा पत्र जारी किया था जिसका नाम था दिल्ली डिक्लेरेशन। क्योंकि दिल्ली में हुई थी मीटिंग, इसका नाम रख दिया दिल्ली डिक्लेरेशन। तो इसमें यही कहा था कि जेंडर सेंसिटिव ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट को अडॉप्ट किया जाएगा और लैंड डिग्रेडेशन जो हो रहा है उसको कॉम्बैट किया जाएगा। एक बॉन चैलेंज है, बॉन चैलेंज अलग से ये बॉन चैलेंज इंटरनेशनल एफर्ट है। इसका टारगेट ये है, ये टारगेट आपको याद होना चाहिए, 2020 तक जितनी भी लैंड डिग्रेड हुई है उसमें से 150 मिलियन हेक्टेयर को दोबारा से रीस्टोर करना है वर्ल्ड के फॉरेस्ट में और डिग्रेडेड लैंड में। और 2030 तक आते आते 350 मिलियन हेक्टेयर को रीस्टोर करना, दोबारा से उसकी उर्वरकता को बढ़ाना है, फर्टिलिटी को बढ़ाना है उस भूमि को जो डिग्रेड हो चुकी है। एक है ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव, ये ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी का इनिशिएटिव है और ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी को एडमिनिस्टर करती है, यानी कि वर्ल्ड बैंक करता है इसको। ये ऑर्गेनाइजेशन है जो ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी, ये फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है बहुत सारी इंटरनेशनल ट्रीटीज़ को जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। 11 कंट्रीज़ हैं साहेल सहारन अफ्रीका रीजन में। ये है साहेल सहारन अफ्रीकन रीजन भाई साहब, ये वाला रीजन है। इसमें डिजर्टिफिकेशन से कॉम्बैट करने के लिए इनिशिएटिव लिया कि यहाँ पे जो नेटिव प्लांट लाइफ है, जो यहाँ पे भूमि का अपरदन हो चुका है, लैंड डिग्रेड हो चुकी है, यहाँ पे जो प्लांट खत्म हो चुके हैं उनको दोबारा से रिस्टोर किया जाएगा और डिग्रेडेशन से फाइट किया जाएगा ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव के जरिए। ये है साउथ अफ्रीकन, जो साउथ अफ्रीकन नहीं सॉरी सहेल सहारन अफ्रीकन रीजन है, उसने ये इनिशिएटिव लिया था। अब इंडिया ने क्या क्या एफर्ट लिए हैं ये जान लेते हैं। कम्युनिटी लेवल पे बेटर होमलैंड कंडीशन प्रोवाइड करने के लिए इनिशिएटिव लिए इंडिया ने। एक नेशनल एक्शन प्रोग्राम चलाया दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार एक में, 2001 में प्रिपेयर किया और 2008 में एक national action plan for climate change NAPCC, national action plan for climate change, ये भी अडॉप्ट किया 2008 में। इसमें 8 ऐसे टारगेट रखे गए जो क्लाइमेट को, क्लाइमेट से रिलेटेड है। नेक्स्ट है इसके बाद जैसे वर्ल्ड रिस्टोरेशन फ्लैगशिप टारगेट हैं तो इंडिया ने ऐसे टारगेट रखे जैसे बॉन चैलेंज में है ना टारगेट कि जो डिग्रेडेड लैंड है उसको दोबारा से रिस्टोर करना है, 150 मिलियन हेक्टेयर करनी है 2020 तक और 350 मिलियन हेक्टेयर करनी है 2030 तक। ऐसे इंडिया ने टारगेट रखे हुए हैं कि इंडिया रिस्टोर करेगा 12.5 मिलियन हेक्टेयर की डिग्रेडेड लैंड को।
कुछ मेजर प्रोग्राम हैं जो इंडिया ने लागू किए हैं लैंड डिजेट लैंड डिग्रेडेशन और डिजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए। जैसे integrated water shed management programme है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, नेशनल एफोरेस्टेशन प्रोग्राम है, national mission for green India है, ये national action plan for climate change है 2008 में जो अडॉप्ट किया था उसी के अंदर लॉन्च किया था national mission for green India. ऐसे आठ मिशन है इस national action plan for climate change के अंदर। एक मनरेगा स्कीम चलाई soil conservation catchment of river valley project में, और एक national watershed development project for rainfed area चलाया। इतने सारे आपको याद नहीं रहेंगे, दो तीन जरूर याद रहने चाहिए आपको मेंस में लिखने के लिए। एक forest and feed development scheme component of grassland development including grass reserves, एक कम्युनिटी एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया, वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम चलाया, सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम चलाई। तो इतने सारे प्रोग्राम चलाए, स्कीम चलाई इंडिया ने।